आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Sachin Tendulkar के बारे में और यहां पर उनकी क्रिकेट टिप्स नहीं दी जाएंगी, यहां पर बताया जाएगा stock market में आप सचिन की तरह से कैसे खेल सकते हैं और कैसे एक्सीलेंट परफॉर्मेंस ला सकते हैं अपनी। अगर किसी एक खिलाड़ी का नाम लिया जाए आंख बंद कर कर, इंडियन क्रिकेट हिस्ट्री में ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में as an ideal batsman and a cricketer, तो सचिन के अलावा किसी का नाम नहीं आता है। हमें पूरी उम्मीद होगी आपका बचपन इसी तरह गुजरा होगा जैसे हजारों करोड़ों इंडियन का गुजरता है सचिन रमेश तेंदुलकर को बैटिंग करते हुए देखते भारत के लिए रोमांच खड़ा कर देने वाली बैटिंग करते हैं। एक दिन का काम नहीं होता है दोस्तों, ये बहुत लंबा सफर है जो वो अपने हर दिन के मेहनत से, यत्न से, प्रयास से और प्रॉपर गाइडेंस से करते हैं। हमारे चैनल का प्रयास भी यही है, हम आपको यहां पर stock market के बारे में एजुकेट करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद में आपको अपने एक्सपर्टीज और प्रयास के बाद ही अच्छा फल मिलने की उम्मीद हो सकेगी। ये भारत के कप्तान भी रह चुके हैं और इन्होंने इंडिया का सेकंड वर्ल्ड कप जो जीता है वो इनकी ही बदौलत है। अगर ये नहीं होते तो कह सकते थे हम फाइनल में भी नहीं पहुंच सकते थे। आपको ये समझना है क्रिकेट एक टीम गेम है। ऐसे ही जब आप stock market में निवेश करें तो एक अकेले प्लेयर पर दाव मत लगाइए, आपको अलग-अलग Stock में निवेश करना है। हम हमेशा बोलते हैं अपने चैनल पर, एक Stock में मैक्सिमम पांच परसेंट का निवेश कीजिए और कम से कम पांच अलग-अलग Stock लगाइए, ताकि अगर एक Stock ना चले किसी दिन या किसी महीने या किसी साल, उसके अलावा चार Stock उसकी भरपाई कर पाएंगे। तो ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना है। ये इंडिया के सबसे हाईएस्ट रन स्कोरर हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में और भारत के ही नहीं पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो हाईएस्ट रन स्कोरर हैं। इन्होंने सबसे ज्यादा इंटरनेशनल सेंचुरीज बनाई हुई हैं। तो इससे क्या पता लगता है हम लोगों को कैसे हम अपने आप को इस तरह से सफल बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको ध्यान होगा शुरू में बचपन में जब भी आपका दिमाग शैतानी के लिए चलता था तो आपके माता-पिता बोलते थे पढ़ो, लिखो और समझो और सीखो कैसे पढ़ाई आपको हेल्प करेगी। जब तक आपका माइंड डेवलप नहीं होगा stock market में आप सारी विश्लेषण नहीं कर सकते समाचार का, और साथ ही साथ में आप कोरिलेट नहीं कर पाएंगे कैसे टेक्निकल एनालिसिस करें, कैसे फंडामेंटल एनालिसिस करें। तो आपको बचपन से ही शुरुआत करनी है। जब भी आप शुरुआत करें अपने कैरियर की, इस बात का ध्यान रखिए, that is called your childhood. अभी नहीं कि आप हो गया है, आप समझ रहे हैं आप बीस साल के हो गए, तीस साल के हो गए और आपका बचपन है। जी हाँ, stock market में आपका बचपन ही है और आपको इस तरह से खेलना है कि जैसे एक नवजात शिशु चलने की कोशिश करता है, उसको कोई भय नहीं होता है, उसको सिर्फ और सिर्फ आगे कदम बढ़ा के चलना है। उसके मन में प्रबल इच्छा रहती है। इसी तरह से आपके मन में प्रबल इच्छा होनी चाहिए कि आपको stock market में सीखना है, तभी आगे चलकर आप अच्छे से अपने आप Stock एनालिसिस कर पाएंगे और आपका पोर्टफोलियो बड़ा हो पाएगा। Sachin Tendulkar को लिटिल मास्टर भी कहा जाता है और देखिए उनका स्टार्टिंग पॉइंट जो था वो बहुत स्ट्रांग था। बचपन में जब उनका ट्रेनिंग हो रही थी, मेंटरिंग हो रही थी, तो फुल डेडिकेशन के साथ उन्होंने अपना काम किया। जिस रणनीति से उनको सिखाया जाता था उसी में पूरी प्रैक्टिस करते थे। और शायद आपको अच्छा किस्सा भी याद हो कि एक रुपए का कॉइन उनके कोच विकेट के ऊपर रखते थे और जो भी बॉलर उनको आउट कर देता था वो सिक्का उनको मिलता था, और जिस दिन कोई भी बॉलर पूरे दिन भर आउट नहीं कर पाता था वो सिक्का Sachin Tendulkar को मिलता था। इस तरह से उन्होंने आठ सिक्के कलेक्ट किए हैं और बोलते हैं उनका कि वो उनके सबसे बड़े मेडल है। आपको ये बात समझनी है, छोटी-छोटी विन ही आपको आगे के लिए तैयार करेंगी। हमारा सौभाग्य था कि हम एक बार इंडियन एयरफोर्स के सदर्न कमांड सेंटर में जा, जा चुके हैं। वहां पर जो उनके कमांडर है उन्होंने हमको बताया था, सदर्न बेस के जो कमांडर है उन्होंने बताया है, the more you sweat in pace peace the less you will lose blood in war. इसका मतलब क्या हुआ, जितनी ज्यादा आप मेहनत करेंगे शांति के टाइम पर, जितनी ज्यादा आप अपने आप को अभ्यास करेंगे, उतना ही आपको फायदा मिलेगा लॉन्ग टर्म में जब आप एक्चुअल वॉर में जाएंगे। यहां पर वॉर से क्या मतलब है समझिए इस बात का दोस्तों। Stock market में हमेशा बायर्स रहते हैं, हमेशा सेलर्स रहते हैं। कभी बुल्स का पलड़ा भारी होता है, कभी बियर्स का पलड़ा भारी होता है। तो आपको समझना है कि आप क्या अपनी पारखी नजर को कैसे बनाएं ताकि आप पहचान पाए आज बुल डे रहेगा कि आज बियर डे रहेगा, और उसी के हिसाब से आप अपनी रणनीति बनाएं। अगर आप Sachin Tendulkar का रिकॉर्ड देखें तो इन्होंने टेस्ट क्रिकेट ही नहीं बल्कि वनडे इंटरनेशनल और साथ ही साथ में जो ट्वेंटी ट्वेंटी चल रहे हैं मैच, सब में अपनी प्रतिष्ठा बनाई है। तो ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी उनके सामने, एक मिडिल क्लास फैमिली से आने के बाद क्रिकेट में सेलेक्ट होना और सबसे पहले पाकिस्तान के पेसर्स को फेस करना, जो हमारे बड़े-बड़े दिग्गज बैट्समैन भी डरते थे, उनको जाकर एक सोलह साल का बच्चा कैसे उनके अगेंस्ट सेंचुरी बनाता है और ब्लड निकलने के बाद भी खेलता है, ये उसका डिटर्मिनेशन ही था जो कि उसको इस चोटी तक पहुंचा पाया। फ्रेंडशिप हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होती है। विनोद कांबली और Sachin Tendulkar की पार्टनरशिप और फ्रेंडशिप वर्ल्ड फेमस है, अभी नहीं आगे आने वाले टाइम में भी बहुत अच्छा रहता है। एक दूसरी पहल आपको समझनी है, जो एक अच्छा पारखी होता है वो छोटे में ही, स्टार्टिंग में ही Stock को पहचानता है। तो एक बहुत अच्छी फेमस सेइंग है, कैच देम अर्ली। अगर आपको कोई Penny Stock है या कोई मल्टी बैगर Stock दिख रहा है, उसमें ग्रेजुअली इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए। सारा पैसा एक साथ में लगाइए, धीरे धीरे शुरू कीजिए और देखिए वो कैसे बढ़ रहा है साल दर साल, महीने दर महीने, और उसके बाद उसमें अपना इन्वेस्टमेंट को बढ़ते जाइए। अगर डॉन ब्रैडमैन, जो कि वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट टेस्ट बैट्समैन कहे जाते हैं, उनके बाद में अगर किसी की रैंकिंग आती है तो Sachin Tendulkar की रैंकिंग आती है, और उसका श्रेय सिर्फ एक दिन में नहीं जाता है, दिन पर दिन प्रतिष्ठा के साथ, निष्ठा के साथ पूरी मेहनत करते थे। सुबह चार बजे उठकर दो घंटे की ट्रेवल करने थे ट्रेन से जाकर, और फिर मैदान में जाकर खेलते थे। उनके कोच उनको दो-दो मैचों में पार्टिसिपेट कराते थे, अपने आप स्कूटर पे लेके जाते थे और प्रैक्टिस कराते थे। तो ये जो नवजात उम्र है उस टाइम पर आपको सीखना है। यही टाइम है आपको जहां पर आपको ज्यादा मेहनत करनी है, ज्यादा सीखना है, ताकि आपको ज्यादा फायदा मिले लॉन्ग रन में जब आप अच्छे हो जाएं। अपना डेडिकेशन और कमिटमेंट मत छोड़िए, चाहे किसी दिन आप ट्रेडिंग ना भी कर रहे हो, पर ट्रेडिंग टर्मिनल पर बैठिए और देखिए, ऑब्जर्व कीजिए कैसे हो रहा है। किस दिन Sachin Tendulkar अगर जल्दी आउट भी हो जाते थे तब भी वो देखते थे कि बॉलर किस तरह से बॉल कर रहा है, दूसरे बैट्समैन उसको कैसे स्ट्राइक आउट कर रहे हैं, ताकि अगले दिन जब खेलने आए उसी बैट्स उसी बॉलर को अच्छी तरह से धो सके वो। तो ये चीज आपको समझनी है। किसी दिन आपके पास फंड्स की कमी है, कोई बात नहीं, पर आप market को ऑब्जर्व कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए, उससे आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंट मिलेगा। एंड स्टे फोकस ऑलवेज, कभी भी अपना फोकस लूज मत कीजिए, चाहे सामने कितना भी बड़ा टारगेट हो, just continue to focus on. यही रीजन है कि उनको भारत रत्न, India का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला है। उनकी डेडिकेशन, उनकी कमिटमेंट, उनकी फोकस और सिंगल माइंडेड भारत के लिए खेलना, ये उनका सबसे बड़ा पुरस्कार है जो India उनको दे सकता है, जो डेडिकेशन उन्होंने इंडियन फैंस के लिए रखी है। देखो दोस्तों, India में अगर आप stock market की बात करें, अभी बुल सीजन शुरू हो रहा है। यहाँ के stock market अभी बहुत ऊंचा जाएगा। यूएस के market, यूके के market सब बुल market से के थ्रू जा चुके हैं। इंडियन market अभी नेसेंट स्टेज में है। यहीं पर आपको अपने मल्टी बैगर stocks को पकड़ना है, सीखना है फंडामेंटल, सीखना है टेक्निकल। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, will be more than happy to make it. और हमेशा ध्यान रखिए, ऑलवेज स्माइल। कोई भी दिन हो, चाहे आप जीतें चाहे आप हारे, Lesson लर्न होना चाहिए उससे। अगर आप Lesson नहीं करेंगे, चाहे वो जीत का दिन हो चाहे हार का दिन हो, ज्यादा दिन नहीं चलता है। इस बात का ध्यान रखिए। Lesson लर्न करके keep on smiling and keep on moving. अब सेक्शन टू में चलते हैं। देखिए, अपने गोल सेट कीजिए। जैसे Sachin Tendulkar ने अपने गोल सेट किया था जब वो शुरू में क्रिकेट के इंटरनेशनल प्लेयर्स को जानते भी नहीं थे। 1983 में महज 11 साल का बच्चा अगर देखता है कि India का 9 साल का बच्चा अगर देखता है कि India के वर्ल्ड कप जीतने के बाद इतनी बढ़िया प्रशंसा हो रही है सब जगह, फायर वर्क जा रहे हैं, तब से उनका गोल सेट हो गया था कि India के लिए मैं वर्ल्ड कप लेके आऊंगा। इस तरह से मुझे मेहनत करनी है कि India के लिए वर्ल्ड कप मैं जीत के लाऊं। और देखिए आखिरी दम तक उसी एक गोल के लिए खेलते रहे, जब तक वो गोल अचीव नहीं हुआ क्रिकेट से संन्यास नहीं लिया। यही आपकी उम्मीद होनी चाहिए कि आपको अपना गोल सेट करने हैं कि मुझे अपना पोर्टफोलियो इस तरह से फाइन करना है कि चाहे stock market में बुलिश फेज आए चाहे बियरिश फेज आए, मेरा Stock हमेशा ऊपर ही चलता रहे। तो देखिए इसमें बहुत सारी बातें हैं। उनकी पर्सनल लाइफ की अगर आप बात करें तो उनकी मैरिज हुई थी अंजलि मेहता जी के द्वारा, साथ में हुई थी, और हिंदू मैथोलॉजी के थ्रू उनकी मैरिज हुई। और देखिए साथ ही साथ में घर का सपोर्ट मिलने के बाद ही वो इतना डेडिकेशन दिखा सकते थे। बच्चों के साथ सेक्रीफाइस करना पड़ा उन्हें क्योंकि बहुत सारे इंटरनेशनल ट्रिप्स के लिए जाना होता था। तो ये घर से जब तक सपोर्ट नहीं मिलेगा तब तक नहीं होगा, तो आपको भी अपने फैमिली से पूरा सपोर्ट चाहिए और हमेशा फ्रेंड्स के साथ में टाइम आपको होना ही चाहिए, स्पेंड करना चाहिए। एक चीज का ध्यान रखिए, इस पिक्चर को देखिए, यहां पर Sachin Tendulkar जब शुरुआत में खेलते थे तो बड़े-बड़े ब्रांड उनको नहीं पहचानते थे। उनका बैट देखेंगे तो पावर का लोगो लगा हुआ है उनके बैट पर, जो सिंपल बैट आता है उसका भी लोगो लगा है। पर कुछ टाइम के बाद उन्होंने अपने आप को इतना सक्षम बनाया, इतने रन बटाए कि आगे आने वाले समय में उनको बड़े-बड़े ब्रांड ने ऑफर किया, पर उन्होंने एक बार एमआरएफ को ब्रांड को पकड़ा तो कंसिस्टेंटली उसको रखा अपने पास में। यही हालत stock market में होनी चाहिए। आप ब्रांड के पीछे मत जाइए, आप अपनी समझबूझ को लगाइए और उसके बाद जो आपको मिलेगा वो सारे ब्रांड आपके पीछे आएंगे। Do not worry about other thing, just focus on your study. और देखिए कैसे एमआरएफ का लोगो आखिर तक उनको मिलता रहा। हाईएस्ट पेइंग सेलिब्रिटी जिनके बैट पर जो तीन वर्ड का कैरेक्टर है एमआरएफ, उसके लिए करोड़ों रुपया साल भर में एमआरएफ ब्रांड उनको देता है। तो इस तरह से आपको अपना एक्सेल करना है ताकि आप भी बड़े-बड़े ब्रांड आपके पास आए। देखिए Sachin Tendulkar सिर्फ क्रिकेट में ही महारत हासिल नहीं है, उनके पास में मल्टीपल ब्रांड है, मल्टीपल लोगो है और साथ ही साथ में उन्होंने रेस्टोरेंट भी खोले हुए हैं। Colaba one of the most premium location in Mumbai, और साथ ही साथ में मुलुंड में दोनों जगह तेंदुलकर्स एंड सचिन रेस्टोरेंट खुले हुए हैं और बैंगलोर में भी उन्होंने खोला हुआ है रेस्टोरेंट। तो इस तरह से ये बहुत बढ़िया अपना सेकंड बिजनेस भी चला रहे हैं और शायद आपको देखा ही हो, अब वो यूट्यूब पे भी आ चुके हैं और विश्लेषण करते हैं डिफरेंट डिफरेंट क्रिकेट टाइम के लिए। तो पर जब क्रिकेट खेल रहे थे तो उनका डेडिकेशन पूरा का पूरा क्रिकेट में था और लर्निंग पे उन्होंने फोकस किया था ताकि आने वाले समय में जैसी भी कठिन परिश्रम हो, जैसी भी कठिनाई का सामना करना पड़े, चाहे पाकिस्तान के पेसर बॉलर हों, चाहे श्रीलंका के स्पिनर्स हों, सब तरह से उन्होंने अपने आप को ढाला है। इसी तरह से आपको stock market में बुल और बियर दोनों फेज में लर्न करना है और सीखना है। कुछ डेडिकेशन अपना रखिए, इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए भी उसमें बहुत ज्यादा सीखने को मिलता है, पर वो लिमिटेड फेज में रखिए। और देखिए क्या किसी ने इमेज किया था कि India के जब वर्ल्ड कप जीता तो कपिल देव जब उसको लीड कर रहे थे, उनके साथ में उनको खेलने का सौभाग्य मिलेगा। ये एक सपने की महत्ता होती है। अगर आप बचपन में कोई सपना देखते हैं, वो आपको पूरी जी जान लगा देंगे ताकि उसको आप पूरा कर सकें। और देखिए क्या सौभाग्य की बात है, उन्होंने उनके साथ बहुत सारे मैच खेले हैं। कपिल देव जो 1983 के वर्ल्ड कप में जीत के आए थे, उनके साथ में Sachin Tendulkar को खेलने को मिला और मोहम्मद अजरुद्दीन जिन्होंने बहुत टाइम तक लीड किया है। ये पिक्चर सब कुछ एक मिलियन डॉलर वर्थ पिक्चर है। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिए, अपनी भारत माता से बड़ा कोई नहीं है। उन्होंने उस बात को ध्यान दिया कि उनको India के लिए खेलना है, पर्सनल खेल नहीं रखाया और हमेशा India के लिए ही जैसी जरूरत है। अगर फास्ट पेस की जरूरत है तो फास्ट पेस पर रन बनाए, अगर स्लो पेस की जरूरत है, विकेट बचा के खेलने की जरूरत है तो ऐसे बताए। ऐसे ही आपको अपने stock market में खेलना है। जब आपको अगर धीरे खेलना है, धीरे खेलना है इन द सेंस अगर बियर फेज आ रहा है तो थोड़ा सा अपना कैश विड्रॉ कीजिए, कैश को रिजर्व करके रखिए, और जब बुल फेज है तो उसको तेजी से बढ़ाइए और इसको लीजिए। और देखिए कमर्शियल एंडोर्समेंट अपने आप आएंगे। Time will tell, Action shoes का उनके पास है, एमआरएफ का जैसे बताया, Adidas, Britannia, Flat PO, TVS, ESPN Sports Star, Sunfeast, Airtel, नाम बोलिए सारे के सारे, और डोमेस्टिक ही नहीं international, Visa, Philips, Coca Cola, सारे ब्रांड उनको अपने पास देने के लिए तैयार है। उनका सिर्फ समय चाहिए ताकि वो उनको पे कर सके। अब सेक्शन थ्री में चलते हैं और देखिए जैसा मैंने बताया बीएमडब्ल्यू और ये सारे ब्रांड। कार बहुत छोटा सपना है दोस्तों, कार पे मत रुकिए, आपका सपना बहुत ऊंचा होना चाहिए। एक दिन आपके सारे सपने पूरे होंगे, आपको घर होगा, आपका गाड़ी होगी, हो सकता है आपके पास अपना प्राइवेट जेट हो, पर आपको डेडिकेशन रखना है, आपको अपने फोकस करना है स्टडी में, आपको टेक्निकल एनालिसिस करना है, आपको फंडामेंटल एनालिसिस करना है, और साथ ही साथ में आपको अपने Stock, एक बार अगर आपने मल्टी बैगर Stock पकड़ा है तो फिर उसको छोड़िएगा नहीं, कंसिस्टेंटली उसमें परफॉर्मेंस करते रहिए। ये पिक्चर उनकी बहुत पुरानी पिक्चर है, जब वो क्रिकेट का मैच खेलने के बाद आते थे तो उनके फादर उनकी लेग को प्रेस किया करते थे। पिता के लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होती है जब उसका बेटा एक आसमान की ऊंचाइयों को छूता है। अगर आपको ये चीज समझ में आ गई तो आप समझेंगे कि आपके फादर का जो लव है आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। बहुत लकी है जो लोग जिनके पास उनके फादर का लव कंटिन्यूअसली मिलता है। आप अगर बात करें डे इन डे आउट आपको मेहनत करनी है stock market में, सबसे अच्छी बात है आपको अपना डेडिकेशन दिखाना है। जब तक आप डेडिकेटेड अपना एफर्ट नहीं दिखाएंगे तब तक आपको बेनिफिट और प्रॉफिट नहीं मिलेगा। दोनों चीजें एक साथ ही साथ में है। देखिए उनको राज्यसभा के लिए भी नॉमिनेट किया गया, क्रिकेट के कोटे से, स्पोर्ट्समैन के कोटे की तरफ से उनको स्पेशल ग्रेटिट्यूड दिखाया गया और उनको डेफिनेटली India की फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटीज में भी बहुत ज्यादा इमेज एंगेज्ड हैं, स्वच्छ भारत मिशन के बारे में करते हैं काम अपना, और साथ ही साथ में उन्होंने अपना एक क्रिकेट एसोसिएशन क्लब खोला हुआ है जहां पर अंडर प्रिविलेज लोगों को क्रिकेट सिखाते हैं। अगर देखें जैसा हमने बताया इनके दो रेस्टोरेंट हैं, तेंदुलकर एंड सचिन, और ये उनकी सेकंड अर्निंग का काम हो जाता है। जब वो रिटायर हुए तो अब वहां पर उसको फोकस करते हैं। जो ड्रीम था वो ड्रीम मिलेगा अगर आप डेडिकेशन दिखाएंगे, अगर आप अपने आप को खेल के लिए समर्पित करेंगे और देश के लिए समर्पित करेंगे। यहां पर stock market में क्या है, stock market में आपको डे इन डे आउट देखना है। अगर सैटरडे है, संडे है, कोई बात नहीं, आपके पास अगर दो घंटे का भी टाइम है, आप स्टडी कीजिए, आप डिफरेंट डिफरेंट एजुकेशन वीडियोस देखिए और देखिए कि कैसे stocks को सेलेक्ट किया जाता है, कैसे पोर्टफोलियो बिल्ड किया जाता है, ताकि आप उसको कर सके। इसके अलावा उन्होंने मूवीज में भी काम किया है। देखिए, आपको जैसे पता हो god of cricket Sachin Tendulkar का स्टम्प्ड, और साथ ही साथ में उन्होंने कभी अजनबी थे, ये सारी मूवी इनके रिलीज करने के काम चल रहा है। बट इसके साथ में उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, फ्रेंडशिप बहुत अच्छी रही इनकी। वीरेंद्र सहवाग, Sachin Tendulkar, जिन नाम दीजिए, सारे क्रिकेट टीम खिलाड़ी उनको पाजी कह के बुलाते हैं और सबसे अच्छी सब बहुत फ्रेंडशिप है उनकी। तो ये हमारे आपको बता रहे हैं कि अगर आपको कोई एमबीए Lesson सीखना भी है, इससे बढ़िया मैनेजमेंट का एमबीए Lesson आपको stock market में नहीं मिल सकता है। Sachin Tendulkar को रियल लाइफ एग्जांपल लीजिए, हमें पूरी उम्मीद है आपने उनके क्रिकेट हिस्ट्री को देखा है, पर उसको लगाने की कोशिश कीजिए। चाहे आप टी ट्वेंटी खेल रहे हो, चाहे आप टेस्ट मैच खेल रहे हो, आपको अपने मैच के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली अपने Stock का सिलेक्शन करना है, तभी आप एक अच्छे खिलाड़ी बन पाएंगे stock market में। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। Please consult your financial adviser before investing in trading. Market में ऊपर नीचे होता ही रहता है, कभी आपको प्रॉफिट ज्यादा मिलता है, कभी आपको लॉस भी मिलता है, दोनों से सीखने की अपॉर्चुनिटी है, हमेशा ध्यान रखिए। कार, बंगला, गाड़ी सब मिलेगी अगर आप डेडिकेशन करेंगे। सुपरस्टार कार, फ्लाइंग कार आपको मिल सकती है, पर अगर आप पढ़ाई नहीं करेंगे, अगर आप टेक्निकल स्टडी नहीं करेंगे, अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस नहीं करेंगे, कुछ नहीं मिलेगा। दोस्तों, जैसा हमने बताया, एनएसई की वेबसाइट की सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, प्लीज एनालाइज इट, स्टडी कीजिए। वीडियो का अगर कोई आपको रिक्वेस्ट है हमारे कमेंट सेक्शन में डालिए, we will be more than happy to make that video for you. और देखिए, उन्होंने अंडर प्रिविलेज के लिए Sachin Tendulkar ने अपना एक स्पोर्ट्स एसोसिएशन भी खोली हुई है। अगर कंक्लूजन की बात की जाए, देखिए दोस्तों, इंडेक्स Stock में भी आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, इंडिविजुअल stocks में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, Penny Stock में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, पर जैसा हमने बोला, टी ट्वेंटी की अलग स्ट्रेटेजी, टी ट्वेंटी के अलग Stock सिलेक्शन, टेस्ट मैच के अलग Stock सिलेक्शन, और यहीं डे टू डे इंट्राडे के इंटरनेशनल के अलग Stock सिलेक्शन। तो इस हिसाब से आपको करना है। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हमारे चैनल के। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।